बहुत बहुत शुक्रिया महासचिव संगठन श्री के सी वेणुगोपाल का। आदरणीय साथियों, बहुत संक्षिप्त में अगर मैं ये कहूँ, जैसा वेणुगोपाल जी ने बताया, आज लगभग पाँच घंटे तक कांग्रेस कार्य समिति की बैठक अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के इस प्रांगण में हुई। बहुत लगभग सभी नेताओं ने बड़े खुले मन से अपने अपने विचार रखे, बड़े खुले मन से चर्चा हुई। जहां जहां हमारी कमियां हैं और जहां जहां हमारी ताकत हैं, उन सब का गहन चिंतन से अवलोकन किया गया। खुले मन से और साफ दिल से उस पर चर्चा हुई। सभी नेताओं ने अपने विचार रखे और उस सारी मंत्रणा का जो सार था वो एक कांग्रेस कार्य समिति के बयान के तौर पर श्री के सी वेणुगोपाल जी ने आपको पढ़कर सुनाया है। उसका हिंदी रूपांतर मैं आपको बताऊंगा। कांग्रेस कार्य समिति द्वारा जारी वक्तव्य। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव परिणाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लिए गंभीर चिंतन का विषय है। पार्टी का यह मानना है कि अपनी रणनीति में खामियों के चलते हम जहां चार राज्यों में भाजपा सरकारों के कुशासन को प्रभावी ढंग से उजागर नहीं कर पाए, वहीं पंजाब राज्य में नेतृत्व बदलाव के बाद मिले सीमित समय में सत्ता विरोधी लहर पर काबू नहीं पाया जा सका। कांग्रेस पार्टी देश में आज व्यापक राजनीतिक निरंकुशता के खिलाफ करोड़ों भारतीयों की आशाओं का प्रतिनिधित्व करती है और अपनी इस जिम्मेवारी के प्रति पूरी तरह से सजग और जागरूक है। कांग्रेस कार्य समिति लाखों कांग्रेस कार्यकर्ताओं और नेताओं के प्रति अपना आभार व्यक्त करती है, जिन्होंने पांच राज्यों के इन चुनावों में पार्टी और उसके उम्मीदवारों के लिए अथक परिश्रम किया। कांग्रेस पार्टी अपने कार्यकर्ताओं और भारत की, भारत के लोगों को आश्वस्त करती है कि वह विधानसभा चुनाव के इस जनमत को विनम्रता से स्वीकार करते हुए एक सतर्क और जीवंत विपक्ष की भूमिका निभाएगी। कांग्रेस पार्टी भविष्य में होने वाले 2022 और 2023 के राज्यों के चुनाव एवं 2024 के लोकसभा व राज्यसभा व राज्यों के चुनाव की चुनौतियों से मुस्तैदी से निपटने के लिए तत्परता से हर तैयारी करेगी।
कांग्रेस कार्य समिति ने सर्वसम्मति से श्रीमती सोनियागाँधी जी के नेतृत्व में अपने विश्वास की पुनः पुष्टि की और कांग्रेस अध्यक्ष से अनुरोध किया कि वे आगे बढ़ पार्टी का नेतृत्व और मजबूती से करें एवं आवश्यक एवं व्यापक एवं आवश्यक तथा व्यापक संगठनात्मक बदलाव करें तथा राजनीतिक चुनौतियों का सामना करने के लिए संगठन की सभी कमजोरियों को दूर करें। जैसा आदरणीय वेणुगोपाल जी ने बताया, इस वक्तव्य के साथ-साथ कांग्रेस कार्य समिति ने यह भी निर्णय लिया कि संसद के इस सत्र के ठीक बाद बहुत जल्द खत्म होते ही सत्र की समाप्ति के फौरन बाद एक व्यापक चिंतन शिविर कांग्रेस कार्य, कांग्रेस पार्टी बुलाएगी, जहां भविष्य की रणनीति पर व्यापक परिचर्चा और आगे का रोड मैप निर्धारित होगा। इस बारे में इसी माह के अंदर कांग्रेस कार्य समिति की एक और बैठक भी बुलाई जाएगी। कोई सवाल आप पूछना चाहें तो अब स्वागत है।
मेरा एक सवाल है, मतलब क्लैरिफिकेशन है, क्या Madam ने अपने स्टेटमेंट में ये कहा है कि अगर सीडब्ल्यूसी चाहेगी तो she can step back from the leadership?
I'll come to you, ma'am. देखिए, जब चिंतन होता है कार्य समिति में तो बहुत सारी बातें कही जाती हैं। अ, कांग्रेस कार्य समिति की बैठक इसीलिए सार्वजनिक नहीं है, पर उस चिंतन का जो, अ, पूरा निचोड़ निकला है वो केसी वेणुगोपाल जी ने आपको पढ़कर बताया। अ, बहुत सारे साथियों ने बहुत सारी बातें कही, पर एक बात बगैर किसी लाग लपेट के, बगैर किसी कॉमा फुल स्टॉप के सामने थी कि कांग्रेस कार्य समिति के हर सदस्य ने श्रीमती सोनियागाँधी जी के नेतृत्व में विश्वास जताते हुए उन्हें ही मार्गदर्शन करते रहने के लिए कहा जब तक कांग्रेस के संगठनात्मक चुनाव संपन्न ना हो जाए।
आ, सर, इस मीटिंग की शुरू होने से पहले राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत जी ने भी बयान दिया कि राहुल गांधी जी को अध्यक्ष पद दे देना चाहिए और वो सबसे मुखी चेहरा भी हैं। तो क्या, आ, मीटिंग के अंदर राहुल गांधी जी के अध्यक्ष बनने के मसले के ऊपर किसी सदस्य ने अपने विचार रखे?
ऑर्गेनाइजेशन।
देखिए, क्योंकि संगठनात्मक चुनाव इस समय चल रहा है और आदरणीय महासचिव, अ, संगठन कई बार बता चुके कि वो 20 अगस्त जो है कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव की तिथि निश्चित है, और मैं एक से अधिक बार आपको ये बात कह चुका कि कांग्रेस का हर कार्यकर्ता और हर नेता ये चाहता है कि श्री राहुल गांधी आगे बढ़कर कांग्रेस का नेतृत्व करें, पर कांग्रेस का संगठनात्मक चुनाव है, संगठनात्मक चुनाव के माध्यम।
से ही अगले कांग्रेस अध्यक्ष का निर्णय होगा।
सर, मेरा एक सवाल ये है कि पिछली बार जब चुनाव कांग्रेस हारी थी तब एक समिति गठित की गई थी अशोक चव्हाण द्वारा, क्या उस पे उसको लेकर कोई चर्चा हुई है?
यस सर।
एक और दूसरी दूसरा सवाल ये है कि या ये पाँच राज्यों को लेकर कोई समिति गठित करी गई है?
आदरणीय मित्र, बहुत सारे, जैसा मैंने कहा, विस्तृत चर्चा पांच घंटे तक इन पांचों राज्यों पर हुई। सारी रिपोर्ट्स कांग्रेस कार्य समिति के सामने ही रख दी गई, न केवल प्रभारी महोदय द्वारा बल्कि जो इंचार्ज AICC ऑब्जर्वर्स हैं उनके द्वारा भी, और महासचिव संगठन जिनको डे टू डे का वहां का तजर्बा है उनके द्वारा भी। तो इसलिए अब उसमें और ज्यादा जो चर्चा करके हमने निष्कर्ष निकाला है वो निष्कर्ष आपके सामने है।